हेलो फ्रेंड्स मेरा मनिकेद और स्विनिस्ट काप्चनल में आपका स्वागत है तो फ्रेंड्स आज हमारे पास है यह मॉंस्टर कार जिसे हम मॉंस्टर रोड रोलर में कनवर्ट करेंगे और हम टेस्ट करने वाले हैं कि हमारा रोड रोलर काम करता भी है कि या नहीं तो चल इसके side side से हम cardboard चिपका लेंगे ताकि यह roller के shape में आजा है तो दोनों side cardboard चिपका लेंगे अगर आपके पास PVC pipe नहीं है तो आप कोई साथ भी pipe ले सकते हो friends आप लोहे की pipe ले सकते हो या फिर कुछ और जुआर कर सकते हो तो इसमें अब हम hole कर देंगे हमें इसमें फिट करना होगा तो friends अगर आपके पास यह drill वाला बीट नहीं है तो आप कोई भी sharp object से इसमें hole कर सकते हो या पिर आप screwdriver से भी hole कर सकते हो तो friends यह मैंने दो straw लिया और इसे आर पार करके इस तरीके से लगा देना है यह इस तरीके से fit हो जाएगा friends अगर आपके पास इस ट्रो नहीं है तो आप पेन का जो खोल होता है उसे भी लगा सकते हो पेन का खोल जो प्लास्टिक का होता है इसके जगा पर वह भी लगा सकते हो और बीच में आप लोही की तार डाल सकते हो तो इसे दोनों साइट से हम हाट ग्लूज चिपका देते हैं और friends यहां पे मैंने लोही का तार लिया है कुछ इस तरीके का आप कोशिस करो कि मोटा तार मिलें क्योंकि पतला तार यहां पर मूड जाएगा friends मूड ने खडर रहेगा और इसे 90 डिग्री पे हमें इसे मोड द पर इस तरीके से हमें सेट करना है तो एक हमें फ्रेम तयार करना फ्रेंड जिसे हम अपने मॉंस्टर ट्रक में अटैच कर सके तो फटा फट हम इसे हाट ग्लू से चिपका लेते हैं आप यहां पर फेविक यहां डबल साइड टेप का यूज कर सकते हो तो यह देखे दो र हमें दो पीस कट कर लिया एक पीस का दो पीस बना लिया और इसे भी हॉट ग्लू की मदब से यहां पर चिपका लेते हैं और ये मॉंस्टर ट्रक में अटैच कर लेंगे तो इसे monster truck में हमें attach करना यहाँ पर देखी यहाँ पर space दिख रहा है तो hot glue की मदब से इसे चिपका देंगे और यह काफी मजबूती से चिपकेगा फ्रेंट्स ऐसा नहीं है कि यह तूट जाए गया फिर निकल जाएगा नहीं काफी मजबूती से चिपकेगा और एक साइड यह देखे चिपक चुका है आप seconds दूसरे तरफ हम पीछे भी लगा देंगे इसी तरीके के सेम प्रोसेस से तो इसे भी लगा देते हैं सेम प्रोसेस से और इसे लगाकर करीब आपको दस मिनट छोड़ने होंगे hot glue अच्छे से सुख जाए फिर आप यूज कर सकते हैं तो क्यादा हो चींड चलने के लिए अब चलते हैं इसका चेक करते हैं कि हमारा रोट रोलर महुंचा ट्रक काम कैसे करता है चल या चला कर इसे देखते हैं कि माई उमीद है अच्छा ही काम करेगा क्योंकि यहार एक एकस्पेरिमेंट भी है तो देखते हैं चलाकर यह मैंने रिमोट उठा लिया हाथ में और यह देखिए चलते हैं रिमोट का बटन दबाकर तो यह देखिए पीछे का टायर थोड़ा स्लीप कर रहा है स्लीप काफी अच्छा काम कर रहा हमारा रोड रोलर मॉंस्टर ट्रक लेकिन यार जब मैं इसे बालू मिले गया फ्रेंट बालू में चलाया तो यह फंस जा रहा था यार बालू में काम नहीं कर रहा था मुझे लगा कि पूरा बालू को प्लेन कर देगा हाइवे बना देगा तो आई हो फ्रेंट्स आपको वीडियो अच्छा लगा हुआ यार तो वीडियो को लाइक कर देना फ्रेंट्स और चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और भी इंट्रेस्टिंग बड़ी वीडियो पानी के लिए तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में कर दो है